आज हम बहुत ही फेमस चीट फूड बनाएंगे चीली प्रट्टो जो खाना सबको बहुत ज्यादा पसंद होता है इन्हें घर पर बनाना बहुत ही इजी होता है आप एक बार मेरी तरीके से बना के देखिए तो वजार के खाना भूल जाएंगे आप हमेशा अपने घर पर ब देंगे दैन इसे परे थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे इस तरीके से अ कि को कि सोच की कटिंग कर लेते हैं तो देखिए हमने इने अच्छे से चॉप कर लिया है इसी तरीके से अपने सारी चॉप कर लेंगे सो देखिए हमने सभी को चॉप कर लिया है इसे दो से तीन पानी में अच्छे से हम वाश कर लेंगे सो हमने इने अच्छे से वाश कर लिया है एक कॉटम की कपड़े से ने अच्छे से पूछ लेंगे ताकि इसमें कोई भी पानी न रहे तो युने पोच लिया है एक बड़े बावल में कर लेते हैं हमने एक बड़ा बावल ले लिया है अपने आलू कर लेंगे एक चुथाई चमच नमक या साधा नुसा नमक थी टेवल स्पून कॉनफोर बाउडर अगर आपके पास कॉनफोर बाउडर नहीं है ता आप अरा रो अच्छे से हम इस कर लेंगे ताकि कॉनफोर मिर्च हमारी सब आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए तो देखे हमारे कितने अच्छे से यह सारे कोट हो चुके हैं इन्हें डीफ्राई करेंगे कड़ाई में हमने ऑईल को डाल दिया है ऑईल को अच्छे से गरम होने देंगे अपने अलू डाल देंगे इसे प्याटर को इन्हें हमें दो बार प्राइब करना है गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे इन्हें मीडियम फ्लेम पे पहले एक बार प्राइब करेंगे कि भीलेंगे पार में इसे 80 पर्षेंट फ्लेंगे इसे करना है पूरा प्राय नहीं करना है लेंज निकर करेंगे अब तेल को अच्छे से हम est same होने देंगे देंगे इन सेकेंड बार इसे बहुत फिछ गरम होरिए बहुत फ्राये करते हैं पैन ले लेंगे पैन में डालेंगी टू टेबल स्पूल और एक इच अधर का तुकड़ा कद्दूकस किया हुआ है दो बारिक हरी मिर्च कटी हुई दो हरी मिर्च को हमने लंबा चॉप कर लिया है सॉल्टी कर लेंगे एक प्याज को हमने स्क्वेर में कट कर लिया है एक शिमला मिच को स्क्वेर में कट कर लिया है थोड़ी सी पत्तागों भी ले लिए हैं हलका सा सॉल्टी कर लेंगे हम इसे golden brown नहीं करना है बस हलका सा salty करेंगे यह पत्तागों भी डाल देते हैं मैंने इसमें लस्टमाल नहीं करा है अगर आपको लस्टमा पसंद देता आप इसमें लस्टम भी आइड कर सकते हैं आप टीजपोन नमा कोँदें हाफ टीज्पोन रेडचिली ओ इस माइबा टीज़ी कॉड़े अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल देंगे मिक्स कर देंगे तो तेल में हमारा खुब अच्छे से गरम होगया है अपने चीली प्रेट्टों डाल देंगे एदम क्रिस्पी गोल्डन दाउर हो ले तक हमें डीज़ाइ कर लेंगे अच्छे से क्रिस्पी फ्राइब होगया है अच्छे से क्रिस्पी फ्राइब होगया है बारे कटा हुआ हरा धनिया प्राइस डाल देते हैं मिक्स कर देंगे हमारे चीली प्रेटों कितने बढ़िया बने हैं हमने इसमें कोई फूर्ड कलार के इस्तमाल नहीं कर आए कितना बढ़िया कलार आया है सफ कर लेते हैं अच्छे गळम गरम चीली प्रेटों बनके एदम रेडी हैं आपको मेरे वीडियो पसंद आई लाइक और सब्स्राइ बाइ!